गाहुल गांदी जी, पीसी चाको जी, सुभाष चोपड़ा जी, कीर्ति अजाज जी, रमेश कुमार जी, मदन मोहन जा जी, तारिक अनवर जी, प्रमोध तिवारी जी, नरेश सैनी जी, पुनम अजाज जी, सुभम शर्मा जी, प्रमोध यादव जी, युद्राज चौधरी जी, सतीश लोया जी, अमरिंदर सिंग जी, और बेहनों और भाईयों, बहुत समय से इंतजार कर रहे हैं, भाषन सुन सुन के ठक तो नहीं गए, चुनाव का समय है, चुनाव का समय है, सब पार्टी के उमीदवार आपके सामने आकर, बड़े बड़े भाषन करते हैं, आज कल कभी कभी ऐसे लगता है, कि मुद्दे गायब हो रहे हैं, और बयान बाजी बहुत हो रही है, हो रही है कि नहीं, जो सबसे एहम मुद्दे हैं, वो कौन से हैं, बताइए, जब आप यहां आते हैं, देश भर से, किस चीज़ को रोजगार को ढूनने आते हैं, परसों, कल या परसों प्रधान मंत्री जी ने एक भाषन दिया, आप सब ने सुना होगा, उन्होंने रोजगार की बात की, उन्होंने जो वादे किये थे, जिसके बारे में सब ने इस मंच पे आपको याद दिलाया, उन्होंने उसके बारे मैं आप से बात की नहीं की न दरसल ये है बात ये है कि चाए भाजब्पा के नेता हो या आम आदमी पार्टी के अपनी प्रशंसा में रहते हैं आपको सुनाना चाहते हैं कि बड़े बड़े काम किये हैं लेकिन जो आपकी काम की बात है उसके बारे में कम बात करते हैं हाल ही में एक रिपोर्ट निकली है जिसमें साथ और योकिक शेत्र में से साड़े तीन करोर रोजगार घटे हैं ये लिखा है साड़े तीन करोर रोजगार घटे हैं और देश के प्रदान मंत्री जब आपके सामने भाशन देने आते हैं तो इसका जिक्र तक नहीं करते क्या वो बता सकते हैं कि इन रोजगारों का घटना सैयोग है या प्रयोग है बता सकते हैं कि 35 सालों में जो बेरोजगारी का दर इतना उचा हुआ है ये क्या सैयोग था या प्रयोग था उनका वे कहते हैं कि विपक्ष ने काम नहीं करने देता लेकिन वो फिर भी बड़ी तेजी से काम कर रहे हैं ये बात सच है बड़ी तेजी से काम हो रहा है बड़ी तेजी से सरकारी कमपनिया बिक रही है L.I.C. बेच डाली Air India बेच डाला B.P.C.L. बेच डाला B.S.N.L. बेच डाला यहां तक की रेलवे भी बेच डाले की योजना कर रहे हैं सच मुच उनकी रफतार बहुत फास्ट है कांग्रिस सरकार ने 14 करोर लोगों को गरीबी से निकाला और 5 सालों में जिस तेजी से इन्होंने लोगों को गरीबी में वापिस डाला है उसका कोई अनुमान भी नहीं कर सकता और बयान सुनिए यहां यूपी के कितने लोग हैं यह बयान सुनिए बहुत मज़ेदार बयान है ग्रे मंत्री जी आए प्रचार करने ग्रे मंत्री जी ने क्या कहा कहा कि हम दिल्ली को यूपी की तरह बना देंगे अब मैं यूपी की प्रभारी हूँ कॉंग्रेस पार्टी की थोड़ा बता दूं कि उन्होंने यूपी का क्या बनाया है देश का सबसे प्रतिभाशाली प्रदेश था आज क्या हालात है वहां की भाजप्पा के सरकार ने किस तरह से यूपी की जनता को त्रस्त किया है मैं बताती हूँ यूपी की जो बेरोजगारी की दर है वो देश में सबसे उची है हर दो मिनट हर दो मिनट एक महिला के साथ बलादकार होता है हर नबे मिनट एक बच्चे के खिलाफ अपराद होता है हर रोज तीस दलितों के साथ अत्याचार होता है हत्या के सबसे ज्यादा मामले उत्तर प्रदेश में हो रहे हैं उत्तर प्रदेश में जैसे मैंने कहा बेरोजगारी सबसे उपर है और शिक्षा सबसे नीचे स्वास्त सबसे नीचे तकरीबन सतर हजार युवा शिक्षक भरती में के लिए इंतजार कर रहे हैं ये हलात है यूपी के जहां इनकी सरकार पांच सालों से चल रही है और ये आपके सामने आकर ये हिम्मत करते हैं कि आपको कहते हैं कि दिली को भी यूपी की तरह बनाना चाहते हैं यूपी सबसे सक्षम सबसे सक्षम प्रदेश था और आज इसके ये हलात बना दिये इनों ने अपराध ही अपराध है अराजकता है और विकास का कोई नामों निशान नहीं है यहुई भाजप्पा की बात अब सुनिये कि आम इस्टिति है कि इमारत बनाई शीला जी ने कॉंग्रेस पार्टी ने पूरी इमारत बनाई उपर से लीपाप होती करके कह रहे हैं कि या इमारत हमने बनाई दूसरों की मेहनत पर अपनी पुताई करना एक बात होती है मेहनत से निश्ठा से एक इमारत को खड़ा करना नए नए प्रोजेक्ट बनवाना एक शहर को सक्षम बनाना उसमें विकास लाना एक बहुत अलग बात होती है आप जानते हैं कि शीला जी ने जब वो मुखे मंत्री थी तो क्या नहीं किया दिल्ली के लिए हम सब दिल्ली के वासी है, दिल्ली में पले है, दिल्ली में बढ़े है, हमने खुद अपनी आँखों से देखा, जितनी सडकें यहां बनी उनके समय में, आज तक अगर आम आदमी पार्टी या भाजप्पा बता दे कितनी सडक बनाई है, उनका कोई मुकाबला नहीं है, फ्लाइ ओवरे उन्होंने बनवाए, मेट्रो उन्होंने बनवाया, तमाम विकास के कारिय उन्होंने कराए, आम आदमी पार्टी के नेता और भाजप्पा के नेता, एक चीज में बहुत सक्षम है, पब्लिसिटी कराने में, प्रधान मंत्री जी, बावन सौ क्रोर रुपे, बावन सौ क्रोर रुपे सिर्फ अपनी पब्लिसिटी में डलवाते हैं, और केजरिवाल जी भी कोई कम नहीं है, सिर्फ दिल्ली के चुनाओं में 611 क्रोर रुपे खर्चे हैं पब्लिसिटी में, अब बताये इतनी पब्लिसिटी की क्या जरूरत है, अगर काम ही बात कर र हैं कि शिक्षा में बहुत कार्य किया लेकिन जितनी पाटशाला हैं और जितने विश्विध्याले दिल्ली में हैं वे कॉंग्रिस की सरकारों बनवाए स्वास्त को देखिए कांग्रेस की सरकारों ने तमाम हस्पताल यहां पर बनवाए जब आम आदमी पार्टी की सरकार आई थी तो आप से उन्होंने वादा किया था कि कम से कम पांच हस्पताल बनाएंगे एक भी नहीं बनाया कांग्रेस की सरकार ने 22,000 बैड हस्पतालों में बढ़ाये थे इनके 5 सालों में केवल 3,000 बढ़े हैं तो आप सोच सकते हैं कि बात एक तरह की होती है और असलियत यह है कि काम कुछ और हो रहा है काम कम हो रहा है दूसरों के काम के बल पर थोड़ा बहुत करके आपके सामने बहुत बड़ी बड़ी पबलिस्टी हो रही है जहां जहां मैं जाती हूँ, दुकांदारों से बात करती हूँ, छोटे व्यापारी से बात करती हूँ, सब तरस्त हैं सब मुझे कहते हैं कि GST नोट बंदी से एकदम मार खा गए हैं कमर तूट गई है उनकी यहां आते हुए मैंने देखा काफी नौजवान आ रहे थे इस मीटिंग के लिए रोजगार के लिए तरस रहे हैं लेकिन यह मुद्दे उठ नहीं रहे हैं इस चुनाओं में इसके बारे में आपसे बात नहीं की जा रही है कोई दूसरे देशों की बात करता है कोई फूट पहलाने की बात करता है एक जने कहते हैं कि जो भी उनकी आलोचना करता है वो देश-द्रोही है कोई और कहते हैं कि जो भी उनकी अलोचना करता है वो भरश्ट है जब कोई सवाल उठाता है आपके पक्ष में जनता के पक्ष में कि आपके लिए अच्छा क्या है यहाँ पे विकास किस तरह से होना चाहिए रोजगार क्यों नहीं है तब उसका मूँ बंद करने की कोशिश होती है अब आप जनता हैं ये देश का केंद्र है आप सब यहीं के निवासी हैं बहुत समझदार है पब्लिसिटी भी समझते हैं मीडिया को भी समझते हैं खास तोर से आप नेताओं को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं तो आपको पहचानना चाहिए ज़रा अपने दिल के अंदर सोचिए देखिए कि आपके लिए काम किस ने किया है और आगे आप कैसा देश चाहते हैं कैसा प्रदेश चाहते हैं यह कोई छोटा चुनाव नहीं है महत्वपून बात है संजीदगी से लीजिए कि जब आप अपना वोट डालने जाएंगे तो किस तरह का देश बनाना चाह रहे हैं किस तरह का प्रदेश बनाना चाह रहे हैं क्योंकि आज अगर आपके काम की बात नहीं हो अगर रोजगार की बात नहीं हो अगर विकास की बात नहीं हो अगर वैसे मुद्दे नहीं उठें जिससे आपके जीवन पर असर पड़ता है तो कुछ बहुत गलत हो रहा है और इस गलती को ठीक करने के लिए आपके हाथ में सबसे बड़ा हत्यार है जो आपका वोट है बहुत बड़ा हत्यार है सोच समझ के इस्तमाल कीजिए जब आप कॉंग्रेस को विजयी बनाएंगे तो आप जानते हैं आपने पर्खा है दिल्ली में आपका अनुभव रहा है कि काम करके आपको दिखाया है जितना भी दिल्ली में विकास हुआ है कॉंग्रेस द्वारा हुआ है इसलिए आज तारीक को जब आप वोट डालने जाएंगे पूनन जी को विजयी बनाएए कॉंग्रेस के तमाम उम्मीदवारों को विजयी बनाएए ताकि आपके प्रदेश में दुबारा एक ऐसी सरकार बने जो आपके लिए काम करे आपकी समस्याओं का हल करे बहुत बहुत धरन्यवाद जैहिं